नमस्कार, जय माता दी सबको। स्वागत है आपका हमारे चैनल Astro Bani में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करते हैं कि आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज हम बात करेंगे जिसे चाहे उसे अपना दीवाना बना ले मात्र इस एक मंत्र से। इसका मतलब ये नहीं है कि जिसे मर्जी आप पकड़ लीजिए और उसे अपना दीवाना बना लीजिए। ये जो मंत्र है ये सच्चे प्यार को आपके करीब लेकर आएगा। चाहे आप किसी से प्यार करते हो या कोई आपसे प्यार करता हो, तो वो उस व्यक्ति को आपके करीब ले आएगा। अगर आपके मन में किसी के लिए बेहद प्यार है, बेहद आ, कहते हैं कि सच्चा प्यार है, तो अगर आप उसका नाम लेकर ये उपाय करते हैं, ये मंत्र बोलते हैं, तो ये जो आपके मन की भावनाएं हैं, जो आपका प्यार है, उस तक पहुंचाकर वह व्यक्ति को आपके करीब ले आएगा। इसके साथ साथ अगर आपकी ज़िंदगी में प्यार नहीं है, सच्चा प्यार नहीं है, तो अगर आप इस मंत्र का नित्य रूप से भी जाप करते हैं तो आपका सच्चा प्यार आपके करीब आ जाएगा। लोग आपको चाहने लगेंगे, लोग आपको दीवाना, लोग आपके दीवाने बनेंगे, आपसे आकर्षित होंगे और उन्हीं लोगों में से कोई एक व्यक्ति ऐसा होगा जो सच्चे मन से आपसे प्यार करेगा और आपकी तरफ आ जाएगा। तो अगर आपकी ज़िंदगी में सच्चा प्यार नहीं है तो नित्य रूप से आपने, यानी कि हर रोज़ आपने ये मंत्र का जाप करना है। और अगर आपके जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे आप अपना बनाना चाहते हैं, जिसे सच्चे मन से आप चाहते हैं और चाहते हैं कि वह आपका दीवाना बन जाए, आपसे आकर्षित हो जाए पूरे तरीके से, तो आपने उसका नाम लेकर ये उपाय करना है। तो दोनों तरीकों से आप ये उपाय कर सकते हैं। आपको दोनों तरीके से बताते हैं किस तरीके से आपने उपाय करना है। पहले बताएंगे, अगर आप अपनी ज़िंदगी में सच्चे प्यार को ढूंढना चाहते हैं, अगर आपकी ज़िंदगी में सच्चा प्यार नहीं है और चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपसे आकर्षित हो, आपके दीवाने, और उन्हीं में से कोई ऐसा आपको व्यक्ति मिल जाए जो आपसे सच्चे रूप से प्यार करता है और आपकी ज़िंदगी में आ जाए, तो आपने क्या करना है, हर रोज़ शाम के समय श्री कृष्ण जी की फोटो के सामने, <clears throat> अपने मंदिर में श्री कृष्ण जी की फोटो के सामने बैठिए और बैठकर आपने 21 बार मंत्र बोलना है। आपने बोलना है ओम कृण कृष्णाय आकृष्णाय नमः। आपने बोलना है ओम कृण कृष्णाय आकृष्णाय नमः। इस मंत्र के द्वारा लोग आपसे आकर्षित होंगे, जहां पर भी आपका सच्चा प्यार होगा वो आपको मिल जाएगा। हर रोज शाम के समय ये मंत्र मंदिर पर बैठकर श्री कृष्ण की तस्वीर को देखते हुए बोल देना है आपने। उसके बाद आपने, अगर आपको दूसरा उपाय बताते हैं कि अगर आप किसी को प्रेम करते हैं, सच्चा प्यार करते हैं और चाहते हैं कि वह आपका दीवाना हो, आपसे आकर्षित हो, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, लगातार 11 दिन तक ये उपाय करना है। उस व्यक्ति के करीब जब भी जाएंगे, या अगर वो व्यक्ति आपके सामने भी खड़ा है, आपसे दूर खड़ा है या आपसे बात भी कर रहा है, तो मन ही मन में जितनी देर तक आप उसको देख सकते हैं, जितनी देर तक आपकी बातचीत चल रही है या जितनी देर तक वह व्यक्ति आपके सामने खड़ा है, आपने ये मंत्र मन ही मन में बोलते रहना है। और आपने क्या करना है, जब भी उसके सामने जाना है, अब अगर वो आपके सामने है तो अपनी पॉकेट में या अपने पर्स में आपने एक मोर का पंख कैरी करना है, यानी कि मोर का पंख रखना है।
लगातार 11 दिनों तक जब भी घर से बाहर जाए मोर का पंख रख कर जाए, वही मोर का पंख जो पहले दिन आपने रखा होगा वही 11 दिन तक रखना है। आपके व्यक्ति वह सामने होगा या आपसे बात कर रहा होगा या कहीं दूर भी बैठा होगा तो उसको देखते हुए मोर का पंख तो आपके पास होगा ही, मन ही मन में पहले एक बार उसका नाम लेना है और मन ही मन में उसको देखते हुए 11 बार आपने मंत्र बोल देना है और आपने लगातार ही 11 दिनों तक करना है। आपने मंत्र वही बोलना है जो आपको बताया है, ओम कृष्ण कृष्णाय आ कृष्णाय नमः, ये बोलना हर 11 दिन तक करना है। और आप देखेंगे 12वें दिन से इसका असर, वह व्यक्ति आपसे आकर्षित होगा, धीरे-धीरे आपका दीवाना होगा, आपकी बातचीत शुरू हो जाएगी और धीरे-धीरे वह जो व्यक्ति होगा आपके प्रेम में पड़ जाएगा, धीरे-धीरे पूरे तरीके से आपका दीवाना हो जाएगा। देखिए श्री कृष्ण का उपाय है, श्री कृष्ण प्रेम के देवता माने जाते हैं, हमारे आकर्षण बढ़ाते हैं, हमारी खूबसूरती बढ़ाते हैं, लोग आपके दीवाने हो जाते हैं। जब जो भी व्यक्ति श्री कृष्ण को मानता है तो उसके अंदर अपने आप ही एक ऐसा नूर आ जाता है कि लोग उसके दीवाने हो जाते हो, होने लग पड़ते हैं, हुनर आ जाता है, ऐसी कला आ जाती है उसमें। तो अगर आपने श्री कृष्ण का ये मंत्र बोलना है तो पहली बात तो सच्चे मन से बोलिए, दूसरी बात कोई टाइम पास पर्पस के लिए मत बोलिए। अगर सच में किसी व्यक्ति को सच्चे मन से चाहते हैं या अपने जीवन में सच्चा प्यार चाहते हैं तो ही आपने इस मंत्र का प्रयोग करना है। कोई गलत इंटेंशन से या सिर्फ टाइम पास के लिए आपने ये उपाय नहीं करना है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण से जुड़ा हुआ मंत्र है। बड़ा ही प्रभावशाली उपाय है और बड़ा ही प्रभावशाली आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। और श्री कृष्ण से प्रार्थना भी साथ-साथ करते रहे कि आपका वह सच्चा प्यार है तो आपको वह मिल जाए, तो आप देखेंगे कि ईश्वर वह प्रेम के हैं और आपको आपका प्रेम जरूर दिलवाएंगे। इसी के साथ इस video को यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी video अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी video अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, इसे कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।